तो प्लीज आप लोग अगर हमारे प्रीविडियो नहीं देखें तो प्लेलिस्ट में जाईए वहाँ पर आप पार्ट वाइप उनको देख लें अच्छे से रिवीजन कर लें क्योंकि उसमें से आपको 100% कोश्चन देखने को एक्जाम में मिलेंगे चैनल पर नहीं हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें साथ में इसको भी प्रेस कर लें ओल उपर प्रेस कर लें ठीक है तो एक मोटिवेसर हमारा यह है जब तक पिता का साया सिर पर है वो रास्तों के हर कांटे को फूल बना देता है खुद लाठी टेकने लगता है मगर आपको अपने पाउं पर खड़ा कर जाता है तो दोस्तों इसी के साथ हम वीडियो करते हैं शुरुआत वीडियो को एंड तक देखना वीडियो कैसी रही प्रीवेश कोश्चन प्लीज आप लोग में कमेंट करें बताना और आपका जो भी सजेशन हो कि आप लोग क्या चाहते हैं किसके उपर वीडियो चाहते हैं कि हम आपको ज़्यादा सज्यादा कोश्चन करवाने की कोश्चिस करें अगर आप लोग एक डिमांड और है मैं कहना चाहूँँगा प्लीज आप लोग वोसे रुकाष्ट करूँगा यूथ इलेक्ट्रोंडिस मेकैनिक अगर आप लोग स OPAMP की निमलिकित में से कौंजी एक विशेस्ता नहीं है तो कौंजी नहीं है अनंत ऑफसेट बोल्टेज कोश्चन है जब किसी ट्रांजिस्टर का प्रचालन विंदू या ऑपरेटिंग पॉइंट विच्छेदन या कट आप पर होता है तो वो एंप्लीफायर का सम्मेहन क प्रचालन कितना होता है तो 180 डिगरी होता है अगला कोश्चन एक यानि एंटीन में कितनी परासरब भी छड़ेया एलिमेंट्स होती है तो होती है कोश्चन हमारा प्रतिध होनी पर दिये गए परिपत में इसे प्रवाइद होने वाली करंट के मूल को पहचाने तो 100VPP की साइन वेव का प्रवावी मूल है तो 70.71 बोल्टेज अगला कोश्चन है दो टर्मिलों के बीच के विवहांतर को इंगित करने के लिए दिये गए सब्द को पहचाने EMF यह हमारा स्वई उप्शन हो जाएगा अगला कोश्चन है किसी SCR के दोवरा गेट का रडात्म वोल्टेज के लिए प्रचलित करने की अनुमोती देना अगला कोश्चन हमारा है दो धुरूबिये संदी ट्रांजिस्टर बाई पोलर जंक्सन ट्रांजिस्टर कहते हैं जिसको किसी छेतर प्रवाव ट्रांजिस्टर फिल्ड एफेक्ट ट्रांजिस्टर के लाभाउं से म एक प्रिकासी तंद्य हम कहें सकते हैं ऑप्टिकल फाइवर का अब और तंक सूचकांग भी भिन होता है दिये गए विकल्पों में से ऑप्टिकल फाइवर के प्रिकार को पेंचानिए तो स्रेडी बंद सूचकांग तंक तु फाइवर ठीक है अगला कोशन यहां पर देख स जंक्शन अगर अवनिति या फॉर्वर्ड वाइस तथा संग्राही आधार संदी कलेक्टर वेस जंक्शन विप्रीत अवनिति रिवर्स वोड यानि की रिवर्स वोड में या तरप पीछे की और तो ट्रांजिस्टर प्लाचान अफ्रेटिंग किस छेत्र में है तो वह जा ये परिवर्ति अंतर ये परिवर्तक एक परवर्तक है जिसका प्रियोग को मापने के लिए किया जाता है तो वह जागा रेख एक विस्थापन अगला कोश्चन आपर दें किसी ट्रांसफर में अधिक्तम कारिद छमता होने के लिए निवन में से कौन सा कथन सही है तो ताम 152 वोल्टेज से जुड़ा हुआ है तता मद्द सेकेंडरी वोल्टेज 500 वोल्टेज है यदि प्राथमिक में घुमाओं की संक्या एक हजार है तो माध्यमिक में घुमाओं की संक्या कितनी होगी तो राइट अप्सन हैगा 2000 हम कहे सकते हैं डेटा की दौरान अंकिर ए संग्र अधिकांस मोलंग को हम कह सकते हैं कॉंटेक्टर्स में उनके केस के अंदर ही डायूड निर्मित होता है इस डायूड का क्या का रहे है तो राइट अप्शन का आस्थर वोल्टेज के विरुद परिपत की रच्छा करना वह कौन सा सब्द जो करेंट या धारा का संके देता जिसे फ्यूज द्वारा जिस परिपत में वह जुड़ा है वह द्धान किये बिना ले जाया जाकता है वो जगा धारा वहन करने की छमता धरातल तरंग फैलाब निम्लिकित अबरतियों में से किसके लिए उपयुक्त है तो राइट अपसर थर्ड वाला हमारा अगला कोशना आपने देख से नीचे दिए आरेक फिलिफ लॉप का प्रचालन के लिए ट्रिगर पर्स आविस से गए रिडातम इस्तर का प्रेरग ट रहता है ठीक है और माइनस का नहीं प्लस का रहता है यह द्यान रखना और 79 की अगर है तो माइनस की रहेगी अगला कोशन हमारा है आउटपुट अवस्ता में सुच करने के लिए प्रेरग समभी समभेधन किसका प्रियोग करता है तो दोलन अबरती में परवर्तन अगला क कुछन देखते हैं 25 कोशन इसी में देख लेते हैं किसी श्रिमिष्ट ट्रिगर परिपत में निर्गम की अवस्ताओं की संक्या होती है कितनी होती है दो होती है दियेगे सरकेट का आउटपुट कितना होगा तो देहां पर देख सकते हैं आनसी ग्रूप से आप रोधित क् अर्द चक्र था पूर रडात्मक चक्र अगला कोशन कोई पूर योजक परिपत कह सकते हैं कितने वीट्स जोड सकता है तो थ्री जोड सकता है यदि सकती आवर्द क्या पावर एंप्रिफायर 100 MW निवेस इनिपुट के लिए 1 वाट की निर्गम आउटपुट सकती देती ये तो डीपी में कितनी सकती ब्रद्धी होगी तो राट उसनों जगा 10 हो जाएगी अगला कोशन यहाँ पर देख सकते हैं कि कोशन नमबर 29 है निवलिकित में से किसकी वहातम का चार एलेक्ट्रोस नहीं होते हैं एंटी मोनी अगला कोशन यहाँ पर है किसी साथ खंड वा आनोड प्रदर्शन डिस्प्ले टीटी ए लॉजिक में लॉजिक बन के लिए निवेस मूल ले तो हो जागा 2.0 वोल्टेज आप ब्रती चैनात्मक यहाँ कह सकते हैं फ्रिक्वेंसी सेलेक्टिप एम्प्लिफायर द्वारा कप्लिंग के द्वारा जाते हैं तो यह हो प्रतिधुनी पर समानांतर प्रतिधुनी परत्व के शक्ती कारक के मूल को पहँचाने एक हो जाएगा सही ओप्सन रिमोट कंट्रोल में प्रियोग किये जाने वाले इंफ्रावडर सिंगनल की तरंग धहर होती है 980 NM अगला कोशन ने किसी दसक काउंटर का निर्मार करने के लिए आविश्चर कुलिप लॉप की संक्या होती है कितनी होती चार होती है एक कारवन फिल्म प्रतिरोद का जब 10 बोल्टेज आ पूर्टी के साथ जुड़ा जाता है तो इनमें से 1 मेगा 1 मिली एमपीर की धारा प 1.6 एमपीर की धारा प्रवाइद हो रही है तो इस तार के में से प्रति सेकेंड कितने इलक्ट्रोन गतिमान है तो निर्म पहिंचानना है दस पेगात 19 एक बोल्ट मीटर का आंत्रिक प्रत्रोद होता है अतिधिक होता है क्लैमपर सरकुट का कारव क्या है यह DC मूली इसतान किया जाता है तो तापी हानी रोकने के लिए एक नौर द्वारा ऐसार फिलिप फ्लॉप में दोनों निवर से इनफुट लॉजिक जीरो पर है तो फिलॉप फिलॉप का निर्गत आउट बुट क्या होगा परवर्थित नहीं होगा जैसा है वैसा ही रहेगा दिये क परवर्थित में से क्या लगू परिपद विच्छेदक का घटक नहीं है तो वह हो जाएगा निर्वहन संदार्ज डिश्चार्ज कैपिसिटर अगला कोशन आईड़ी के निर्माड में नीचे दियेगी सामद भी अधिम नहीं है तो कौन जी नहीं है सिलिकॉन फास्पाइ अगला कोशन हमारा थर्मों कपर के लिए किस पकार का इंसूलेशन उपलब्द कराया जाता है तो जब खनिज रोधन अगला कोशन हमारा किसी सिलिकॉन नींत्रट दिश्टकारी के लिए संपरवर्तन सब्द का प्रियोग खाले इस्तन बड़न करने लिए तो जब बंद कर सब्सक्राइब करते हैं हम करते हैं भी डिश्टन सेथू का प्रियोग करते हैं फिर हमारा संक्या ऐफ का गुड़त बाइनरी समझ क्या हुआ तो राइट अप्सन जो हो जागा हमारा फोर्ट वाला इसके ऊपर हमने एक वीडियो बना दिये तो आप लोग हमारे चैनल पर कि इनको देख सकते हैं अच्छे से एक दोलन दर्सी या उसलों स्कॉप में दो संकेतक के माध्य फेज का अंतर मापने के लिए कि किस माध्यम का प्रियूग का यह आता है तो एक्स माइनस बाई का माध्यम हाव मैनी लेयर डज इन एस सी आर तो कितनी होती है चार चार लेय नामक एक ही परिबत की सुरुच्या के लिए निर्गम धारायत तता वोल्टेज दोनों को कम करने की विसेस्ता क्या कहलाते हैं उसको बोलते हैं फोल्ड वैक धारा सीमित करना एक प्रकास सूचक या फोटो सेंसर सुच में निम्रेखित में से कौन सा घटक होता है तो संचार में आवांचनिया छेप को खाली सतन के रूप में संदर्वित किया जाता है सोर नौइज आई कोशन देखेंगे इडेंटिफाइ दा करेंट स्टेडमेंट और फोर दा थ्री फेज स्टार कनेक्शन तो लाइन करेंट वराबर फेज करेंट एक पूर्चकर में रेडियन संक्या होती है टू पाई होती है एलेडी टीवी में प्रियोग किये जाने वाले डिस्पले का प्रकार होता है उसे गोलते हैं LCD यदि दो एंपीर की धारा के नीचे दिएगा प्रिपत में प्राहत हो रही है तो बोल्टेज का मूल क्या होगा 120 बोल्टेज हो जाएगा फिर कोशन हमारा IC 555 वर्क आजेव पल्स विधर्ट मॉडूलेटर तू सुच बिच पिन सुट दा वेरियेवल वोल्ट वी अप्लाइड तो राइट अप्सन है कंट्रोल पिलन क्या कंट्रोल पिन विच कंपोनेंट्स इस यूड विच विद एरेट रिले तू आवाइड डेमेज दू तू दा कॉलो पिसिंग मेगनेटिक फिल्ड हो जाएगा डायोड अगला कोशन है नंबर ओफ टिंगरिंग टिंगरिंग मोड फोर ए ट्राइक इज तो राट अप्सन हो जागा इसका चार किसी सामान ने उत्सर जग विन्याज या कॉमन एमिटर कॉन्फिग्रेशन के लिए निम्रितम कौन सा कतन सत्य है तो इनमें धारा तथा बोल्टेज दोनों में ब्रद्दी होती है अगला करता है तो डेटा को दाई या वाई और इस्तानित करता है तो उसे कहा जाता है उसे वोलते सर मौविक यूनिवर्सल रजिस्टर नीचे दिये गए ओपी एमपी सर्किट परवित का नाम पहिंचाने इसकी है विभेदक या डिफ्रेंसियर डिफ्रेंसियेटर यदि बीटा कामान नियान भी है तो अलफा कामान कितना हो जाएगा 0.99 हो जाएगा 220 वोल्टेज 50 हट के अपरती पर चलने वाली चार दुर्वी इंडक्शन मोटर की तुलिकाली गती होगी 15,000 रपीम अगला कोर्शन है अप्टिकल फाइवर संचार में जिसमें अधिक दूरी तता वीडियो में मैंने आपको कम से कम 75 कोशन करवाई है और आपका अच्छे से रिवीजन हो गया होगा अगर आपके कोई डिमांड है यूथ कॉंपटीशन जो बुक है हमारी एलक्ट्रोनिस की यूपी एमारसी के लिए प्रिवियस कोश्चन है और सैडवी अगर आप चाहते तो कमेंट करके बता देना तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेर सब्सक्राइब चरूब करें थेंक वर वाचिंग जय हिन जय भारत